भारत की largest public sector bank State Bank of India ने अपने Fixed Deposit पर दिए जाने वाले इंटरेस्ट रेट पे बढ़ोतरी कर दी है और करीब करीब एक साल में ये पहला ऐसा अवसर है जब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपने Fixed Deposit या फिर रिकरिंग डिपॉजिट की इंटरेस्ट रेट पे बढ़ोतरी की है। लास्ट वन ईयर में जितनी भी चेंजेस हुए हैं Fixed Deposit या फिर रिकरिंग डिपॉजिट की इंटरेस्ट रेट में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, तो हर समय इंटरेस्ट रेट घटा ही था। लेकिन पंद्रह जनवरी दो हज़ार बाईस से Fixed Deposit की जो इंटरेस्ट रेट है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, यहाँ पर अभी से थोड़ा सा बदलाव किया गया है और इंटरेस्ट रेट पे बढ़ोतरी कर दी गई है। तो आज की वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में सारी की सारी जानकारी देने वाला हूँ। एक चार्ट के थ्रू आपको बताऊंगा, अगर हम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में जाकर अपनी एक Fixed Deposit खुलवाते हैं, चाहे हम नॉर्मल सिटीजन हो या फिर सीनियर सिटीजन, तो अभी नई इंटरेस्ट रेट के हिसाब से हमें कितनी इंटरेस्ट मिल पाएगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Biraj और आपका स्वागत है मेरे चैनल biraj ki baatein में। तो चलिए आज की वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। S B I fixed deposit interest rate as on fifteen one two thousand twenty two. यहाँ पर टेन ईयर दिया हुआ है fixed deposit interest rate general और सीनियर सिटीजन, यानी कि नई इंटरेस्ट रेट जो अभी हमें मिलेगी पंद्रह जनवरी दो हज़ार बाईस के बाद वो दिया गया है। और यहाँ पर maturity amount on one lakh, मतलब नई इंटरेस्ट रेट के हिसाब से जनरल सिटीजन और सीनियर सिटीजन अगर एक लाख की Fixed Deposit खुलवाते हैं तो मैक्सिमम टेन ईयर पे उनकी कितनी मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगी, इसके बारे में भी मैंने चार्ट में आपको दिखाया है। यहाँ पर जो पहला टेन ईयर है वो है सात दिन से पैंतालीस दिन की। यहाँ पर जो जनरल सिटीजन की इंटरेस्ट रेट है वो two point nine zero percent है और सीनियर सिटीजन की three point four zero percent है। मैच्योरिटी अमाउंट यहाँ पर एक लाख पर आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पर आपको नहीं कहूँगा, आप खुद ही देख लीजिए। Forty six days to one hundred seventy nine days three point nine zero percent interest rate है और सीनियर सिटीजन की four point four zero percent है। फिर आ जाती है one eighty days to two hundred ten days four point four zero percent normal citizen की इंटरेस्ट रेट है और सीनियर सिटीजन की four point nine zero percent है। फिर है two hundred eleven days to less than one year four point four zero percent है नॉर्मल सिटीजन की इंटरेस्ट रेट और सीनियर सिटीजन की four point nine zero percent है। फिर आ जाती है one year to less than two years, ये एक सबसे कॉमन और सबसे पॉपुलर टेन ईयर है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की। यहाँ पर जनरल सिटीजन की इंटरेस्ट रेट है five point one zero percent और सीनियर सिटीजन की five point six zero percent. यहाँ से नई इंटरेस्ट रेट यहाँ पर लागू होना स्टार्ट हो गया है। फिर two years to less than three years five point one zero percent interest rate है और सीनियर सिटीजन की five point six zero percent है। फिर आ जाती है three years to less than five years five point three zero percent interest rate है और सीनियर सिटीजन की five point eight zero percent interest rate है। फिर आ जाती है five years to up to ten years. Fix deposit पर मैक्सिमम टेन ईयर हमें दस सालों की ही मिलती है और यहाँ पर अगर हम पाँच साल से दस साल के बीच की अगर हम Fixed Deposit खुलवाते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में जाकर, तो जनरल सिटीजन को five point four zero percent interest rate मिलेगी और सीनियर सिटीजन को six point two zero percent. और यहाँ पर अगर हम मैच्योरिटी अमाउंट की भी बातें करें तो एक लाख की जो मैच्योरिटी अमाउंट होगी, जो सबसे सबसे बड़ी जो टेन्योर है दस सालों की, तो वहाँ पर one lakh seventy three thousand two hundred thirty three rupees हो जाती है नॉर्मल सिटीजन की मैच्योरिटी अमाउंट एक लाख पर और सीनियर सिटीजन की one lakh eighty five thousand eleven rupees. फिर यहाँ पर आ जाती है five years tax saving F D. ये एक ऐसी Fixed Deposit है जहाँ पर आपको टैक्स की बचत भी मिल जाती है। तो यहाँ पर नॉर्मल सिटीजन की जो इंटरेस्ट रेट है वो है five point three zero percent और सीनियर सिटीजन की five point eight zero percent. यहाँ पर एक बात आपको ध्यान रखना है, जो सीनियर सिटीजन की इंटरेस्ट रेट है पाँच से दस साल के टेन्योर के बीच, यहाँ पर आप देख सकते हैं six point two zero percent है। और ये जो six point two zero percent interest rate दिया जा रहा है ये S B I we care deposit for senior citizen के स्कीम के अंडर ही दिया जा रहा है और ये स्कीम इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस तक ही लागू है। मतलब उसके बाद six point two zero percent interest rate नहीं मिला करेगी सीनियर सिटीजन को अगर वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में जाकर पाँच से दस साल के बीच की Fixed Deposit को चूज करते हैं तो। तो ये है वो नई Fixed Deposit की इंटरेस्ट रेट जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया अब से यानी कि पंद्रह जनवरी दो हज़ार बाईस से अपने कस्टमर्स को प्रोवाइड कर रही है। अगर आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में जाकर अपनी एक Fixed Deposit खुलवाने के बारे में सोच रहे हैं तो जाइए, क्योंकि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने लगभग एक सालों बाद अपनी Fixed Deposit की इंटरेस्ट रेट पे बढ़ोतरी कर दी है। आशा है इस वीडियो को देखकर आपको कुछ नया इन्फॉर्मेशन मिला होगा और अगर मिला है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि मेरे ऐसे ही नए वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.